एलो फ्रेंद्स, वेलकम टो माई चानल, I am Chef JKB, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे आज मैं आपके लिए good news लिखाया हूँ मैं आपके लिखाया हूँ दो book एक है तंदूरी basic book जिसमें मैंने चार परकार के मसाला और उससे कबाब कैसे बनाते है और तीन परकार के चठनी के बारे में बताया है और दूसरा है word meaning जिसमें मैंने 50 word meaning का full form बताया है जैसा कि hotel हो गया उसमें से safe, GDP, distributed इसमें मैंने 50 word meaning का full form बताया है और 200 word meaning जो kitchen में हमारे related है hotel से related है उसमें मैंने बताया है अगर आप ये दोनों book purchase गरना चाहती हो तो मैंने description में में वाटसप लिंक दिया हो वहाँ जाके आप click करते ही मेरा वाटसप में पहुंच जाएंगे और आप वहाँ पे मेरे मेरे से बात कर सकते हैं और book को करी सकते हैं इसका price बहुत ही कम रखा है ताकि जोग भी चीज फिरी में देते हैं तो उसका value नहीं रहते हैं इसके लिए मैंने बहुत कम इसका price रखा हो आप मेरे को वाटसप में message गर सकते हो आज मैं आपके लिए लिखाया हूँ five word meaning जो book में अंदर बुक के अंदर तो ही मैं आपको यहां भी आज बता दूंगा अगर आपने book भी नहीं लिया कम से कम पांस तो आप यहां से सीख के जाएंगे अगर आप होटेल में काम गरते हो तो आपका होटेल का फूरा मीनिंग तो आने चाहिए राइट होटेल का फूरा मीनिंग है होटेल इसका full form है hospitality, organization, tourism, enjoy life सेकेंड है शेफ अगर आप शेफ बनना चाहते हो future में तो उसका मीनिंग आने चाहिए राइट शेफ का मतलब होता है CHEF, clean, hygiene, ethnic, food थौर्ड है CDP, save the party फौर्थ है DCDP, demi, save the party फिप्थ है K.O.T. अगर आप किचन में काम गरते हो तो इसके बारे में तो नले चुना चाहिए राइट, किचन, order, ticket मैंने आपको पांस बता दिया बाकी बुक में है प्लीज डिस्क्रिश्टन में जाके वाट्सब लिंक में हाई गर के बेजिए और वहाँ से मुझे, मुझसे बात करिये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में